आज हम लेकर क्या है, फुल प्रोटेक्शन के साथ बेस्ट सोलर इन्वाटर जो कि अजन्द सोलर कमपनी का यह जो सोलर इन्वाटर है यह 11 सूर विये का इन्वाटर है DSP टेक्नोलजी पर वर्क करता है, प्योर साइन्वेव इन्वाटर है, लोंग लाइप है, LCD डिस्पले है, बैटरी टाइप सेलेक्शन है सोलर इन्वाटर की आपको दो साल की वर्रेंटी मिल जाती है और अब हम इसके कुछ फीचर देख लेते है इस इन्वाटर में फ्रेंट्स, ओवर टंप्रेचर पोटेक्शन दी गई है, DSP बेस्ट, PWM टेक्नोलजी पर वर्क करता है बैटरी ओवर चार्ज और डीप डिस्चार्ज पोटेक्शन दी गई है, मैन ओवर और अंडर वल्टेज कट ओफ दिया गया है जब आपके गर में कई बार क्या होता, टू-फेज पावर आ जाती है, तो यह ओटोमेटिकली पावर को ओफ कर देगा, उसमें हमारे गर के अप्लाइंसिस बच जाएंगे खराब होने से, तो इसके अंदर वो पोटेक्शन दी गई है स्मार्ट ओवरलोड प्रोटेक्शन विद ओटो रिशेट के साथ, जब आपका इनवेटर ओवरलोड पे ट्रिप करेगा, तो यह ओटोमेटिकली रिशेट हो जाएगा, यानि कि हमको रिशेट करने की आउसकता नहीं है, और लो वोल्टेज में बैटरी को अच्छे से चार इसमें बैटरी, शोट सर्किट प्रोटेक्शन दी गई है, फुल प्रोटेक्टिव यह सोलर इनवेटर है, मतलब हर परकार के इसमें प्रोटेक्शन दी गई है, और कस्टमर स्पोर्ट के लिए आपको इसमें कमपनी की मेल आईडी और कॉंटेक्ट नमबर दिया गया है, और अब हम box के अंदर देख लेते, inverter के साथ साथ हमको क्या-क्या मिल जाता है. Friends, आपको ये solar inverter परचेज करना है, तो वीडियो के description में हमने company के official website का link दिया हुआ है. वहाँ जाकर के आप हमारा coupon को डिलेक्टरिक गुरूजी अप्लाइ करोगे, तो आपको 12% का extra discount मिल जाएगा. इस inverter के साथ हमको मिलता है एक user manual और warranty card और कुछ AC और DC fuse मिल जाते हैं. और ये हमारा solar inverter, सामने की तरफ देखे तो company की branding दी गी है, जन solar, अपना solar. ये इसकी LCD display है, जिसमें पूरा data show करता रहेगा, input voltage, output voltage, current वगएरा सब यहीं show करता रहेगा. ये इसका on-off switch दिया गया है, DSP technology पे work करता है, sine wave home UPS है, ये इसका model number है. ये है इसका front panel, और अभी इसका back panel देख लेते हैं, solar inverter का back panel, ये जो आपको cable दिख रही है, ये 220V AC input cable है, जो हमारी grid power में connect हो जाएगी, phase और neutral, ये वाली जो cable दिख रही है आपको, black और red color की, ये DC input और output cable है, जो के हमारी battery में connect होगी. solar inverter को ठंडा रखने के लिए, यहनि कि cooling रखने के लिए इदर cooling fan दिया गया है, ये वाला जो switch आप देख रहे हो, solar और grid पे हम इसको select कर सकते हैं, ये switch है, inverter पे हमको mode इसका change करके, ये UPS पे दो mode इसमें, और ये battery type selection है, ये switch, tubular battery या SMF battery, यहाँ switch से हम इसको select कर पाएंगे, AC के लिए इदर fuse दिया गया है, और ये जो दो terminal है, ये हमारे solar panel के है, यहाँ solar panel से, जो input negative और positive आईगी, यानि कि जो 12V आईगी DC, वो यहाँ connect होगी positive terminal ये है, और negative ये वाला है, और ये 5 pins जो socket है, ये हमारी AC output socket है, फ्रेंट्स हमने solar inverter को, अभी power में connect कर लिया है, और ये देखे, इसकी LCD display में, पूरा data show कर रहा है भी, इसका temperature वगेरा, और input voltage सब इसमें show करता रहेगा, DSP, sine wave, UPS, ये देखे, सबी पूरा data इसमें आता रहेगा, ऐसे ये show करता रहेगा, अभी input voltage 225V AC की, ये अगर solar inverter आपको purchase करना है, तो वीडियो के description में, हमने company के official website का link दिया हुआ है, वहाँ जाकर के आप हमारा coupon का electric guru जी apply करोगे, तो आपको हर product के उपर 12% का discount मिल जाएगा, तो ये था जन solar company का solar inverter, ओके फ्रेंट्स, आज की वीडियो में बस इतना है,